हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग। इस वीडियो में आज हम आप लोगों को रूल्स ऑफ Article बताने जा रहे हैं। आप लोग ध्यान लोग ध्यान लगाकर सुनेंगे, समझेंगे। देखिए, यूज ऑफ Article, Article के टू काइंड्स होते हैं। नंबर वन होता है डेफिनिट Article, जो रेड कलर से लिखा हुआ है, सॉरी इनडेफिनिट Article, और पहला आपका डेफिनिट Article। तो डेफिनिट मीन्स क्या होता है, इस बात को समझें। डेफिनिट मीन्स होता है निश्चित और इनडेफिनिट मीन्स अनिश्चित। इस बात को, इसकी मीनिंग को आप समझ लें। तो देखिए लिखा है अंग्रेजी में ए, एन और द को Article या उपपद कहते हैं। अगर आपसे कोई पूछे Article की हिंदी क्या होती है तो आप बता देना Article को उपपद कहते हैं। हम इनके दो काइंड्स हम आपको बता चुके हैं, ध्यानपूर्वक समझें। इंडेफिनिट Article, ए तथा एन को इंडेफिनिट Article कहते हैं क्योंकि ये अनिश्चित नाउन्स के पहले आते हैं। अब अनिश्चित नाउन्स के पहले आते हैं, इस बात को आप ऐसे समझिए। जैसे एग्जाम्पल दिया है आई सा अ गर्ल, तो यहाँ पर जो नाउन है गर्ल, तो गर्ल अनिश्चित है। गर्ल अनिश्चित ऐसे है कि गर्ल कोई भी हो सकती है। जैसे मान लो किसी का नाम लिखा है तो वो निश्चित होता है, लेकिन यहाँ पर गर्ल लिखा तो बहुत सारी गर्ल्स हैं, कोई भी गर्ल हो सकती है, इसलिए यहाँ पर यह अनिश्चित माना जाता है। तो इस प्रकार से इसको हम समझेंगे। और जो एन का प्रयोग होता है, ये इस बात को आप ध्यान दें, सबसे इम्पोर्टेंट रूल यही यहाँ पर है इसमें आर्टिकल्स में। एन का प्रयोग जो आपके वॉवेल्स होते हैं A I O U, A I O U, ये वॉवेल्स होते हैं, इन वॉवेल्स, वॉवेल्स से स्टार्ट होने वाले, माने जिन नाउन्स का फर्स्ट लेटर वॉवेल होता है ए ई आई ओ यू, इनसे स्टार्ट होता है, उसके पहले Article एन का प्रयोग किया जाता है। इसके कुछ इंग्लिश ग्रामर में एक्सेप्शंस हैं जो आगे आपको हम बताएँगे। इसका प्रयोग साधारणतः सिंगुलर काउंटेबल नाउन, अब काउंटेबल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन क्या होता है इस बात को भी समझ लें। देखिए जिन नाउन्स को, जिन संज्ञाओं को हम काउंट कर सकते हैं, जैसे लिखा है two boys, ten boys, ten girls, five girls, तो उसके पहले कोई नंबर लिखा है तो वो निश्चित कहा जाएगा, अर्थात काउंटेबल नाउन कहा जाएगा, उसको हम गिन सकते हैं। लिखा है टू गर्ल्स तो मतलब दो लड़कियां हैं, लिखा है फोर बॉयज़ तो हम समझ जाएँगे कि चार लड़के हैं, तो ये निश्चित या काउंटेबल नाउन कहा जाएगा। और अगर जैसे लिखा है केवल बॉयज़ लड़के, तो लड़के हैं, कितने लड़के हैं, गर्ल्स कितनी गर्ल्स हैं, गोट्स, कितनी गोट्स हैं, ये अनकाउंटेबल, इसको हम काउंट नहीं कर सकते। तो एक बात आपको ध्यान रखनी होगी कि Article जो इंडिफिनिट Article ए और एन होते हैं, ये केवल और केवल काउंटेबल नाउन अर्थात जिन संज्ञाओं को हम काउंट कर सकते हैं उनके पहले इनका प्रयोग साधारणतः सिंगुलर काउंटेबल नाउन्स अर्थात जिन नाउन्स को गिना जा सके के साथ होता है। तो ये बात आप समझ लीजिए कि इनका प्रयोग काउंटेबल नाउन के पहले होता है। जैसे कि ए गर्ल लिखा है या फिर एन ऑरेंज लिखा है, तो एन का प्रयोग एग के लिए किया जाता है। तो सीधी सी बात है, एन ऑरेंज लिखा है, एन एलिफेंट लिखा है, एन इंक पॉट लिखा है, तो मतलब हम काउंट कर सकते हैं कि एक हाथी, एक संतरा है, एक दवात है। तो इस तरीके से ध्यान रखेंगे आप कि इनका प्रयोग काउंटेबल नाउन्स अर्थात जिनकी हम नाउन्स की गणना कर सकते हैं उनके पहले होता है, अनकाउंटो अनकाउंटेबल नाउन्स के पहले इनका यूज नहीं किया जाता है बेटा। इसके बाद जो रूल्स हैं उसको आप समझ लेंगे। और डिफिनिट Article जो होता है, डिफिनिट मतलब निश्चित, डिफिनिट मतलब निश्चित, ये डिफिनिट Article जो होता है वो डिफिनिट नाउन्स के पहले प्रयोग में लाया जाता है, अर्थात जो निश्चित हो, जो निश्चित हो। जैसे यहाँ एक एग्जांपल से समझाया गया है, लिखा आई may I went to meet the teacher, I went to meet the teacher. तो यहाँ टीचर के पहले द का प्रयोग किया गया क्योंकि यहाँ पे निश्चित कर दिया गया कि मैं मिलने गया, किससे मिलने गया, अध्यापक से मिलने गया। तो यहाँ पर यह निश्चित कर दिया गया कि मैं अध्यापक से मिलने के लिए गया, तो यहाँ पर यह निश्चित हो गया, माने कि कंफर्म हो गया, डिफिनिट हो गया। तो ये यहाँ पर डिफिनिट Article का प्रयोग अर्थात द का प्रयोग किया गया। इस संबंध में और सारे रूल्स हैं, उनको समझिए। यूज ऑफ ए, यहाँ पर थोड़ा डिटेल में बताया गया है। ए का प्रयोग कहाँ पर हम करेंगे, देखिए A to Z twenty six जो लेटर्स होते हैं उसमें ए ई आई ओ you in five vowels को निकालने के बाद में जो ट्वेंटी वन कॉन्सोनेंट्स बचते हैं, तो उन कॉन्सोनेंट्स से जो भी लेटर्स सॉरी नाउन्स बनते हैं उनके पहले हम ए का प्रयोग करते हैं। यहाँ पर देखिए रूल देखिए, इंडिफिनिट Article ए का प्रयोग साधारणतः उन नाउन्स के पहले जिनकी गिनती की जा सकती है, वो बात ऊपर आपको बताई जा चुकी है कि जिन जो काउंटेबल नाउन होते हैं उनके पहले हम Article ए का यूज़ करते हैं और किया जाता है, और जिनका उच्चारण कॉन्सोनेंट की आवाज़ से होता है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है कि एन का प्रयोग, ए एन एन का प्रयोग ए ई आई ओ यू जो वॉवेल्स होते हैं उनसे स्टार्ट होने वाले वर्ड्स या नाउन्स के पूर्व करते हैं, और ए का प्रयोग जो काउंटेबल नाउन्स होते हैं, जिनकी हम गणना कर सकते हैं, उनके पूर्व किया जाता है। इस बात को थोड़ा सा ध्यान से आपको अपने माइंड में फीड करना होगा। यहाँ पर एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे ए काऊ, ए गाय, ए वोमेन, एक औरत, ए चेयर, एक कुर्सी, ए बॉय, एक लड़का, ए हॉर्स। तो यहाँ पर देखा कि ये सब निश्चित हो गए कि एक गाय हो गई, एक औरत हो गई, एक कुर्सी हो गई, एक लड़का हो गया और ए हॉर्स एक घोड़ा हो गया। इसके बाद में यहाँ पर थोड़ा सा, हालांकि ये रूल आगे के लिए है, लेकिन ध्यान अभी से इन पर दीजिए। कुछ ऐसे भी इंग्लिश में नाउन्स होते हैं जिनका जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो यू से होता है, या तो उनके पहले लिखा हुआ कोई जो लेटर होता है वो साइलेंट मोड में होता है, ऐसा भी हो सकता है। जैसे यूरोपियन, तो यूरोपियन में इसका जो प्रोनाउंसिएशन उच्चारण होता है वो यू से होता है, इसलिए इसके पहले भी ए का प्रयोग किया जाता है। यूजफुल के पहले हमेशा आप ध्यान रखें, बहुत इंपॉर्टेंट रूल हैं। आगे चल करके यही काम ज़्यादा ऐसे ही चीज़ें पूछी जाती हैं। तो यूजफुल, यूजफुल के पहले ए का प्रयोग होता है, यूनियन के पहले ए लगता है, यूनिवर्सिटी के पहले ए लगता है। ध्यान रहे इन नाउन्स में भी वॉवेल का ही प्रयोग है, अर्थात फर्स्ट लेटर जो है वो वावेल ही है, लेकिन ये रूल के एक्सेप्शंस हैं, अपवाद हैं। इन नाउन्स में यहाँ पर एन का यूज ना होकर के ए का यूज होता है। उसके बाद में जब ओ की आवाज़ हो, जैसे one rupee note, one rupee note, one eyed man, तो जब ओ की आवाज़ हो, वा की आवाज़ हो वन, तो ऐसी कंडीशन में भी हम एन, एन वन रुपी नहीं लिखते, ए वन रुपी नोट लिखेंगे। एन वन आइड मैन नहीं लिखेंगे, ए वन आइड मैन लिखेंगे। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इसके बाद में ये बात थोड़ा जब आप नाउन्स समझोगे तब इस बात को कायदे से समझोगे। नाउन्स का हम वीडियो बना चुके हैं, उसको ध्यान से समझना। एक वचन में जातिवाचक संज्ञा, ध्यान रखना, एक वचन में सिंगुलर नंबर में जातिवाचक संज्ञा कॉमन नाउन से पहले वन का भाव प्रकट करने के लिए ए का प्रयोग होता है। जैसे she has a novel in her mind, तो इस प्रकार से यहाँ पर नॉवेल के पूर्व ए का यूज किया गया। एक वचन में कॉमन नाउन से पहले वन से एनी का भाव प्रकट करने के लिए ए का प्रयोग होता है। A king had four sons, a means any heir, अर्थात यहाँ पर ए किंग माने यहाँ पर निश्चित है कि एक राजा है, तो वो उसी में सारे रूल्स आ जाते हैं कि जब आपका नाउन काउंटेबल हो, जिसकी हम गणना कर सकें, तो उसके लिए हम ए का यूज करेंगे। जब कॉन्सोनेंट होगा फर्स्ट लेटर और जब वावल होगा तो एन का यूज करेंगे। इसके बाद में हम नीचे की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि जब एक व्यक्तिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा को हिंदी में क्या कहते हैं, प्रॉपर नाउन का प्रयोग एक जातिवाचक संज्ञा के रूप में किया जाता है तो उससे पहले Article a का प्रयोग होता है। तो इस बात को समझने के लिए कि व्यक्तिवाचक संज्ञा को कब और कैसे जातिवाचक संज्ञा के रूप में, कॉमन नाउन के रूप में यूज करते हैं, ये आपको डिटेल में नाउन पढ़ने होंगे, समझने होंगे, तब आप समझ पाओगे। लेकिन यहाँ पर क्या समझिए, he is a Shylock, तो यहाँ पर साइलॉक जो है वो एक नाटक का कैरेक्टर है, पात्र है, तो उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है कि ये एक नाउन है, एक नाम है, और उसको आ, है तो नाउन नाम निश्चित है, लेकिन फिर भी वो उसको जो है यहाँ पर इंगित किया गया है एक अलग डेफिनेशन के अंतर्गत, इसलिए इसके पहले भी ए का प्रयोग किया गया है। अब बात करते हैं हम यहाँ पर यूज ऑफ एन, एन का प्रयोग हम आपको ऊपर बता चुके हैं, देखिए लिखा भी है यहाँ पर ए ई आई ओ यू से आरंभ हों अगर कोई नाउन्स और उनका उच्चारण वॉवेल की तरह ही हो तो उनके पहले एन का प्रयोग करते हैं, जैसे an elephant, an orange, an umbrella, an aeroplane. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, इसको ध्यान रखें। लेकिन ये इसका जो रूल है बहुत वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट कि जिन शब्दों में एच साइलेंट होता है, साइलेंट का मतलब ये होता है कि कोई नाउन या कोई शब्द जिसका फर्स्ट लेटर एच हो लेकिन उसका उच्चारण, उसका प्रोनाउंसिएशन एच से ना होकर उसके अगले जो लिखे हुए न लिखा हुआ जो लेटर हो उससे किया जाता है। जैसे यहाँ पर लिखा तो है N H E I R, तो इसको कुछ लोग पढ़ते हैं हायर, लेकिन इसका हायर उच्चारण नहीं होता, इसमें ये साइलेंट होता है। जैसे कि यहाँ पर आपका ऑनेस्ट, कुछ बच्चे इसको हॉनेस्ट पढ़ते हैं, हॉनेस्ट एच से, बल्कि इसमें एच साइलेंट होता है तो उसका भी उच्चारण एच से नहीं होता, ओ से होता है ऑनेस्ट। तो इस प्रकार से अवर, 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 कुछ बच्चे इसको हवर पढ़ते हैं, तो जो हवर पढ़ते हैं गलत पढ़ते हैं। एच से इसका उच्चारण प्रोनाउंसिएशन ना होकर के इसका उच्चारण बेटा ओ से होता है। तो इसलिए ऐसे वर्ड या ऐसे नाउन्स जो जिनका जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो उसके पहले लिखे हुए, माने पहले एच हो अगर तो एच से ना होकर के उसके अगले लेटर से होता है, तो ये बात आपको बहुत ध्यान देनी होगी, समझना होगा। एक बात यहाँ पर और है कि जब कोई शब्द एच से स्टार्ट हो, ध्वनि हा की हो, लेकिन शब्द के प्रथम भाग पर जोर ना हो तो मैक्सिमम टाइम एन का प्रयोग होता है। देखिए यहाँ पर बहुत ज़रूरी है कि आप फोनिक साउंड को समझें कि कैसे प्रोनाउंसिएशन किया जाता है। तो यहाँ पर यहाँ पर समझेंगे कि होटल, होटल तो हिस्टोरिकल नॉवेल, हिस्टोरिकल होटल, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ये एच से तो स्टार्ट होते हैं। आप ऐसा भी कर सकते हो कि इन कुछ चुने हुए शब्दों को अलग से नोट करके और ये आप लिख सकते हो कि इन इन शब्दों में आपको इसका प्रयोग, ए का प्रयोग नहीं करना है, तो भी लगभग आपका सेवेंटी सिक्सटी परसेंट ये रूल क्लियर हो जाएगा। उसके बाद में हम बात करते हैं कि जब उन कॉन्सोनेंट से स्टार्ट होने वाले स्मॉल वर्ड अब्रिविएशन से पहले जिनका उच्चारण, अब्रिविएशन माने जिसको हम शॉर्ट फॉर्म कहते हैं, वॉवेल के साथ हो के साथ इनका प्रयोग करता है। जैसे कोई शॉर्ट फॉर्म होती है, एल एल बी है, एम ए है, एस पी है, एस डी ओ है, एस डी एम है, डी एम है, तो ऐसे शॉर्ट फॉर्म्स जो होते हैं उसके पहले भी हम एन का प्रयोग करते हैं। अब बहुत इम्पोर्टेंट है यूज ऑफ the का प्रयोग, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझेंगे। द का प्रयोग उस समय करते हैं जब किसी पार्टिकुलर व्यक्ति या वस्तु का या जिसका पहले उल्लेख हो चुका हो या जिससे वक्ता परिचित हो के बारे में बात करते हैं। ध्यान दें, यहाँ पर किसी भी व्यक्ति अथवा वस्तु जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, हम बोल रहे हैं और हम उससे पहले परिचित हैं, पहले से उसको जानते हैं, उसके बारे में जानते हैं, तो ऐसी कंडीशन में हम द का प्रयोग करते हैं। जैसे एग्जांपल दिया, the girl you are seeing is my daughter, लड़की, वह लड़की जो तुम्हें देख रही है मेरी लड़की है, मेरी पुत्री है। अर्थात जब मैं बता रहा हूँ कि लड़की जो तुम्हें देख रही है, जो तुम्हें देख रही है वो मेरी पुत्री है, लड़की है, तो सीधी सी बात है मैं उसको जानता हूँ। तो जिस जिसके बारे में आप पहले से जानते हो, जिस पार्टिकुलर पर्सन और प्लेस के बारे में आपको पहले से ही ज्ञात है, तो ऐसी ऐसी कंडीशन में उस नाउन के पहले हम Article the का प्रयोग करते हैं। अब ये रूल बहुत इंपॉर्टेंट है कि ध्यान से इसको समझें। कोई भी पर्वत श्रेणियाँ हों, जैसे माउंटेन रेंजेज इंग्लिश में कहते हैं, नदी हो, रिवर, नहर, कैनल, सागर, सी, महासागर, ओशियंस, खाड़ी, बे जैसे बे ऑफ बंगाल, रेगिस्तान, डिजर्ट, कोई द्वीप समूह हो, ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, प्रसिद्ध इमारत, फेमस बिल्डिंग्स के नाम से पहले द का प्रयोग करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, इसको समझ लें।
फिर ये एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया, जैसे हिमालयाज के पहले हमेशा दा लगता है, ब्रह्मपुत्र नदी या कोई नदी हो उसके पहले दा का प्रयोग किया जाता है, द गंगा, द यमुना। फिर ऐसे बकिंघम कैनल के पहले the Red Sea, Indian Sea, the Indian Sea, the Red Sea, the Bay of Bengal, the Sahara Desert, the Andaman and Nicobar, the Taj Mahal. इस प्रकार से हम समझेंगे कि जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं उनके पहले भी दा का प्रयोग किया जाता है। <clears throat> इसके बाद ये बहुत इम्पोर्टेंट रूल है, सिंगुलर कॉमन, जब समस्त जाति का बोध हो तो यहाँ पर सिंगुलर कॉमन नाउन जब समस्त जात या वर्ग का बोध कराते हों तो उसके पहले दा का प्रयोग करते हैं। जैसे सिंगुलर कॉमन नाउन कौन सा है, यहाँ पर लिखा the dog is a faithful animal. तो यहाँ पर the dog जो है, है तो एक डॉग मतलब कुत्ता, लेकिन वो एक सिंगुलर नाउन जो है पूरे कुत्तों की जात, पूरे डॉग्स की कास्ट या उसके जो वर्ग है उसको जो है यहाँ पर इंगित करता है। तो जब सिंगुलर नंबर का कॉमन नाउन हो लेकिन अपने पूरे वर्ग, अपनी पूरी जात का बोध कराता हो, तो ऐसी कंडीशन में भी हम दा का प्रयोग करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल हैं, छोटी छोटी बातें हैं लेकिन ग्रामर के बहुत बारीक बातें हैं। इनको बहुत अच्छे अच्छे लोग नहीं जानते, सही से इसका यूज़ नहीं जानते, इसलिए उनके ग्रामर में तमाम फॉल्ट रहते हैं, मिस्टेक्स रहते हैं। फिर जितनी भी धार्मिक पुस्तकें, रिलीजियस बुक्स, वो किसी भी धर्म के हों, जैसे the Gita, the Quran, the Bible, the Guru Granth Sahib, तो इन सब के पहले दा का यूज किया जाता है। किसी भी पोइट का नाम हो या लेखक का नाम हो, उनके पहले दा का प्रयोग करते हैं, जैसे William Shakespeare, George Bernard Shaw या कोई भी। चारों दिशाओं के पहले the east, the south, the west, the north, इनके पहले दा का प्रयोग करते हैं। और प्रॉपर नाउन से पहले एडजेक्टिव हो तो दा का प्रयोग किया जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी होगी, प्रॉपर नाउन से पहले अगर एडजेक्टिव हो तो आपको दा का प्रयोग करना है। ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो गया, लेकिन हम निश्चित रूप से कहते हैं कि अगर तीन चार बार आप इसको देखेंगे तो आपकी समझ में अगर सेवेंटी परसेंट भी Article आ गए तो बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि इसको आप हल्के में ना लें। आर्टिकल्स बहुत इम्पोर्टेंस रखते हैं इंग्लिश ग्रामर में। सो प्लीज़ इस वीडियो को तीन चार बार देखें, ध्यान से बात को समझें। कोई बात समझ में ना आए तो उसके लिए हमसे आप फ़ोन पर व्यक्तिगत रूप से पर्सनली पूछ सकते हो। ओके बेटा, खूब पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए।